Good morning all of you. आज हम BA1st year लाइब्रेरी साइंस का प्रथम पेपर शुरू करने जा रहे हैं। अपना जो BA1st year लाइब्रेरी साइंस का जो पहला पेपर है वह पुस्तकालय विज्ञान के मूल आधार हैं। पुस्तकालय विज्ञान जो आज एक विषय के रूप में है वो उसका किस प्रकार विकास हुआ, क्या उसका इतिहास है, किन किन संस्थानों ने अपना योगदान देकर पुस्तकालय के विकास को बढ़ाया है, तो हम इस पूरे पेपर में पुस्तकालय के बेसिक आधार की बात करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम पुस्तकालय के इतिहास के बारे में बात करेंगे। तो आज हम पुस्तकालय का विकास किस प्रकार हुआ और स्पेशली भारत के संदर्भ में, हम इसके बाद में अमेरिका का इतिहास भी पढ़ेंगे पुस्तकालय का, ब्रिटेन के पुस्तकालय का इतिहास भी पढ़ेंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में हम भारत के, भारत में पुस्तकालय के विकास के बारे में चर्चा करेंगे। भारत में पुस्तकालय के विकास को दो भागों में बांटा गया है, जिसमें प्रथम भाग तो स्वतंत्रता से पूर्व का इतिहास और दूसरा भाग स्वतंत्रता के बाद का इतिहास। स्वतंत्रता के पूर्व के इतिहास को हम ओवरऑल देखेंगे, जबकि स्वतंत्रता के बाद के इतिहास को हम अलग-अलग भागों में बांटकर देखेंगे, जिसमें जो बाद का इतिहास है उसमें हम किन-किन संस्थानों ने अपना पुस्तकालय के विकास में योगदान दिया, पुस्तकालय विकास के लिए कौन-कौन सी समितियाँ बनी, सरकार द्वारा विभिन्न जो दल वगैरह बनाए गए, नीतियाँ वगैरह बनाई गई, तो उन नीतियों के बारे में अलग से पढ़ेंगे, संस्थानों के बारे में अलग पढ़ेंगे और उनके विकास को हम इस प्रकार से पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम पुस्तकालय के जो विकास हुआ भारत में स्वतंत्रता से पूर्व के इतिहास के बारे में बात करेंगे। तो हम सबसे पहले इस क्षेत्र में देखें तो अमेरिका, ब्रिटेन का जो पुस्तकालय का जो इतिहास रहा है प्राचीन काल में, उससे भारत के पुस्तकालयों का इतिहास अधिक गौरवशाली रहा है। इसका जो प्रमाण हमें जो चीनी यात्री भारत में अध्ययन करने के लिए आए थे, जिनमें फायान, इत्सिंग, हैंसवांग, तो इन्होंने अपनी यात्रा के वृत्तांत में लिखा है कि भारत में पुस्तकालय का सिस्टम उस प्राचीन काल में कितना सुसज्जित, व्यवस्थित और विकसित रूप से स्थापित था।
तो जो सबसे पहले जो इसके बारे में प्रसंग मिलता है वो हमें चीनी यात्री फाह्यान के द्वारा मिलता है। वो पाँचवीं शताब्दी के प्रारंभ में भारत आए थे। उन्होंने अपने प्रवास के दौरान भारत के जो इतिहास है, भारत की जो संस्कृति है, इसके बारे में लिखा। यहाँ के जो ग्रंथ है, दर्शन के ग्रंथ थे, उनका अध्ययन किया, उनका ट्रांसलेशन किया, यानी उनका अनुवाद किया चीनी भाषा में। तो उन्होंने बताया है कि दूसरी शताब्दी में नागार्जुन विद्यापीठ नागार्जुन विद्यापीठ बिहार में स्थापित है। बिहार में एक नागार्जुन पर्वत है, वहाँ पर ये विद्यापीठ स्थापित था। तो उन्होंने बताया कि जो नागार्जुन विद्यापीठ था उसकी पांचवी मंजिल पर पुस्तकालय स्थापित था। वहाँ पर बौद्ध धर्म एवं अन्य दर्शन शास्त्रों की पुस्तकों का संग्रह था। तो ये बात उन्होंने अपने जो यात्रा वृत्तांत है उसमें बताई है। दूसरा उदाहरण चीनी यात्री जो इत्सिंग आए थे, उन्होंने बताया था कि उस समय में जो मठ हुआ करते थे, जो शिक्षण प्रणाली होती थी वो आश्रम में होती थी, तो वहाँ पर अनेक मठों में या आश्रमों में पुस्तकालय उपस्थित थे। उनके लिए एक पुस्तकालय अध्यक्ष रखा जाता था और वो जो आश्रम में पढ़ने वाले या विद्या, जो मठ में पढ़ने वाले जो विद्यार्थी होते थे, उनके लिए उन पुस्तकों को उपयोग में लाया जाता था। तो इत सिंह ने बताया है कि एक वल्लभी क्षेत्र था जो कि अभी गुजरात सौराष्ट्र में स्थापित है, वह एक महत्वपूर्ण शिक्षा का केंद्र था। वहाँ पर बहुत समृद्ध पुस्तकालय था। इसके अलावा तीसरा विवरण जो मिलता है वह चीनी यात्री वैन सांग का मिलता है। उन्होंने उल्लेख किया है कि ऐसे कई मठ थे जहाँ पर पुस्तकालय थे, अवस्थित थे और पुस्तकालय में पुस्तकालय अध्यक्ष या पुस्तकालय भंडारपाल की जो वहाँ पर रखे जाते थे। उन्होंने बताया है कि भारत का प्रसिद्ध, भारत क्या का क्या पूरे विश्व का प्रसिद्ध नालंदा विश्वविद्यालय में एक विस्तृत पुस्तकालय फैला हुआ था, जिसमें तीन बहुत बड़ी इमारतें थी और एक सुसज्जित पुस्तकालय था। वहाँ पर जो पुस्तकालय होता था वहाँ पर सारस्वतिक भंडारिक यानी पुस्तकालय अध्यक्ष नाम से और शास्त्र के अध्यापक के नाम से वहाँ पर उनको पदस्थापित किया जाता था पुस्तकालय अध्यक्षों को उन पुस्तकालयों को चलाने के लिए। इसके बाद में जिस प्रकार अरबों का भारत में आक्रमण हुआ था और फिर जो सल्तनत काल आया था, उस समय में पुस्तकालयों, भारत के पुस्तकालयों का काफ़ी नुकसान हुआ।
जो अरबों ने काफ़ी पुस्तकालयों को नष्ट किया था, सल्तनत काल में भी कोई पुस्तकालय के विकास में ऐसे कोई प्रमाण नहीं मिलते हैं। लेकिन मुग़ल काल में पुस्तकालयों को काफ़ी महत्व दिया गया था। हुमायूं ने, अकबर ने आदि जो महा जो सम्राट थे उन्होंने पुस्तकालयों की व्यवस्था के लिए एक अलग विभाग बनाया था और उनकी के लिए देख रेख के लिए अलग से उन्होंने नाजिम यानी निदेशक की व्यवस्था की थी। और वहाँ पर किसी भी प्रतिष्ठित जो विख्यात विद्वान होते थे उनको वो नियुक्त करते थे। हम सुनते हैं कि और इतिहास में पढ़ते हैं भी हैं कि हुमायूं की जो मृत्यु हुई थी वो पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने से हो गई थी। तो इससे प्रमाण मिलता है कि जो सम्राट थे वो उन पुस्तकालयों में अध्ययन करते थे और उनके यहाँ पुस्तकालय अवस्थित थे। तो मुग़ल काल में पुस्तकालयों का काफ़ी विकास हुआ था। इसके बाद में देखा जाए तो फिर जो अंग्रेजी शासन भारत पे आया था तो उन्होंने भी समय समय पर जो विश्वविद्यालय उन्होंने बनाए थे, बॉम्बे विश्वविद्यालय, कलकत्ता विश्वविद्यालय, तो ये जो बड़े विश्वविद्यालय थे, इन बड़े विश्वविद्यालयों में इन्होंने पुस्तकालय विभाग की स्थापना भी की थी। और समय समय पर जो समितियाँ इन भारत में शिक्षा के विकास पर अंग्रेज़ों ने बनाई थी, उन समितियों में पुस्तकालय के विकास पर भी थोड़ा बहुत सहयोग किया गया, उनके विकास पर भी काम किया गया। तो इस क्षेत्र में सबसे पहले एक सेडलर कमीशन करके आता है, 1916 में आया था, जिसने भारत में जो यूनिवर्सिटी के जो पुस्तकालय हैं उनके विकास पर अपनी बात रखी थी। फिर रिचे कमेटी आई थी, सेंथम कमेटी आई थी। रिचे कमेटी 1926 में आई थी, सेंथम कमेटी 1934 में आई थी। तो इन्होंने भी पुस्तकालयों के विकास पर अपनी बात रखी थी, लेकिन इन समितियों का कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ा था भारत के पुस्तकालयों पर या यूनिवर्सिटी जो भी विश्वविद्यालय थे उनके पुस्तकालयों पर। तो अंग्रेजी शासनकाल में पुस्तकालयों का इतना विकास नहीं हुआ था। इस संदर्भ में हम बात करें तो एक सरफोजी सरस्वती पुस्तकालय जो कि तंजावुर तंजावुर तमिलनाडु में स्थित है, तो महाराज सरफोजी सरस्वती महल पुस्तकालय विश्व के चुनिंदा मध्यकालीन पुस्तकालयों में गिना जाता है। यहाँ इस यह पुस्तकालय काफ़ी विकसित पुस्तकालय है। यहाँ पर छियालीस हजार के लगभग पांडुलिपियाँ अवस्थित है। पांडुलिपियाँ यानी हस्तलिखित ग्रंथ।
जब मुद्रण का आविष्कार नहीं हुआ था तो जो उससे पहले जो ग्रंथ, अधिकतम जो ग्रंथ लिखे, अधिकतम क्या सभी ग्रंथ हस्तलिखित ही हुआ करते थे तो उन ग्रंथों को पांडुलिपियाँ कहते हैं। जो प्रिंटेड फॉर्म में होते हैं वो पुस्तकें या प्रलेख होते हैं और जो हस्त लिखित होते हैं वे पांडुलिपियाँ होते हैं। तो जो तंजावुर का जो सरस्वती पुस्तकालय था उसमें संस्कृत, मराठी, तेलुगु, तमिल और अन्य भाषाओं में काफ़ी पांडुलिपियाँ अवस्थित है और वो जो आज भी अवस्थित है। 1918 में इस पुस्तकालय को सार्वजनिक पुस्तकालय घोषित किया और वर्तमान में यह भारत सरकार के सांस्कृतिक मंत्रालय के अधीन आता है। इसके अलावा ब्रिटिश शासन के दौरान विभिन्न कोष वगैरह स्थापित करने के लिए अधिनियम पारित किया था पुस्तकालय के संदर्भ में। तो अठारह में press and registration act of books act पारित किया था। उसके बाद में 1890 में कोना मर्रा पब्लिक लाइब्रेरी मद्रास, अठारह सौ इक्यानवे में खुदा बख्श ओरिएंटल लाइब्रेरी पटना, 1902 में कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी मद्रास, अठारह सौ इक्यानवे में, सॉरी 1906 में बड़ौदा में विलियम एलनसन बोर्डन द्वारा प्रथम लाइब्रेरी स्कूल की स्थापना करना, 1914 में आंध्रा लाइब्रेरी एसोसिएशन, 1915 में पंजाब विश्वविद्यालय में विश्व विश्वविद्यालय स्तर पर पुस्तकालय विज्ञान की प्रशिक्षण की स्थापना करना, फिर 1924 में मद्रास यूनिवर्सिटी में लाइब्रेरियन के पद पर डॉक्टर एस आर रंगनाथन की नियुक्ति करना, 1928 में डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा पाँच पुस्तकालय के पाँच सूत्रों का प्रकाशन करना, फिर उसी साल मद्रास लाइब्रेरी एसोसिएशन की स्थापना करना, 1933 में भारतीय पुस्तकालय संघ की स्थापना करना। तो ये सभी समय समय पर जो विभिन्न घटनाएँ हुई है उन्होंने पुस्तकालय के जो विकास में अपना अलग अलग तरीके से योगदान दिया है। इसके अलावा ये जो घटनाएँ हैं, ये घटनाएँ इसके अलावा जो डॉक्टर एस आर रंगनाथन जो थे, फिर वो दिल्ली विश्वविद्यालय में उनका पदार्पण हुआ था और माना जाता है, माना किया जाता है कि डॉक्टर एस आर रंगनाथन जो जिसे कि भारत में पुस्तकालय विज्ञान के पितामह कहा जाता है, फादर ऑफ लाइब्रेरी साइंस कहा जाता है, उन्होंने पुस्तकालय के विकास में, भारत में पुस्तकालय के विकास में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है, चाहे वो पुस्तकालय के वर्गीकरण के क्षेत्र में हो या पुस्तकालय के सूचीकरण के क्षेत्र में हो या फिर पुस्तकालय की सेवा के क्षेत्र में हो। उनके जो उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठाईस में पाँच सूत्र, पाँच पुस्तकालय के पाँच सिद्धांतों की शुरुआत की थी और उन्नीस सौ इकतीस में उनको पब्लिश करवाया था, वो पाँच सूत्र आज भी उतने ही प्रासंगिक है जितने 1931 में थे या उस तत्कालीन समय में थे। तो इस प्रकार पुस्तकालय विज्ञान का जो स्वतंत्रता से पूर्व का इतिहास है वो यह था। नेक्स्ट वीडियो में हम स्वतंत्रता के बाद के इतिहास के बारे में चर्चा करेंगे।